म्यूजियम ऑफ इल्यूजन्स का 10 फरवरी को उद्घाटन हुआ है। अब यह जनता के लिए खोल दिया गया है। यहाँ प्रवेश करने वाले लोगों को मानसिक धोखे की एक ऐसी जादुई दुनिया मिलती है, जहाँ दिमाग को चकरा देने वाला एक शैक्षिक व मनोरंजक अनुभव होता है। कनॉट पैलेस नई दिल्ली में स्थित यह म्यूजियम ऑफ इल्यूजन्स ब्रांड का भारत का पहला और दुनिया का तीसरा शहर है, जिसकी शुरुआत 2015 जगरे क्रोएशिया में हुई थी। म्यूजियम ऑफ इल्यूजन्स का 10 फरवरी को उद्घाटन हुआ। अब यह जनता के लिए खोल दिया गया है। यहाँ प्रवेश करने वाले लोगों को मानसिक धोखे की एक ऐसी जादुई दुनिया मिलती है, जहाँ दिमाग को चकरा देने वाला एक शैक्षिक व मनोरंजक अनुभव होता है। कनॉट पैलेस नई दिल्ली में स्थित यह म्यूजियम ऑफ इल्यूजन्स का ब्रांड का भारत का पहला और दुनिया का तीसवा शहर है, जिसकी शुरुआत 2015 में जगरे क्रोएशिया में हुई थी। म्यूजियम ऑफ इल्यूजन्स में देखने के लिए पचास से अधिक लुभावनी चीजें हैं। दिल्ली के किसी भी स्थान पर नजरों को धोखा देने वाली इतनी वस्तुएं नहीं है। संग्रहालय में रखे मॉडल गणित विज्ञान और मनोविज्ञान पर आधारित है और इनमें दर्शक देर तक खोए हुए रह सकते हैं। जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं, उन्हें देखने संबंधित तमाम रहस्यों से वास्ता पड़ता है और यह जान पाते हैं कि मानव मस्तिष्क कैसे काम करता है। इसके इन्फिनिटी रूम में कल्पना करने के लिए पूरा अवसर मिलता है तो रिवर्स रूम में गुरुत्वाकर्षण के नियम टूटने महसूस होते हैं। ऐसे में रूम में सब कुछ बेहद सूक्ष्म दिखाई देता है। जब हमारे संवाददाता ने वहां का जायजा लिया तो देखिए और क्या कुछ खास है इसमें।
नमस्कार दोस्तों BC news 24 में आपका स्वागत है। मैं हूं ब्रजेश कुमार। आज ऐसे म्यूजियम से मैं आप, आपको दिखवाना चाहता हूं। ये तस्वीरें जो आप देख सकते हैं कि इसमें ऐसे डिफरेंट डिफरेंट म्यूजियम हैं जिसमें बताया जा रहा है कि बच्चे बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं और परिवार यहाँ अपडेट, ये जो बना हुआ है, इस ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, इसको अगर कोई गौर से देखता है या परिवार का कोई बच्चा गौर से देखता है तो लगता है कि जैसे कि सामने खड़े होकर कि हम खुद घूम रहे हैं। ये जो ये जो तस्वीर है आप इसको भी देख सकते हैं, इसमें देखेंगे तो जैसे घूम सा रहा है।
ये एक बहुत ही अलग कॉन्सेप्ट है। सीपी में कनॉट प्लेस में हम लेकर आए हैं। अ, सब लोगों, सब एज ग्रुप के लिए है ये। सब आके यहाँ देखें, एंजॉय करें। साठ से ज़्यादा यहाँ पे इल्यूजन्स हैं, बच्चों से लेके बड़ों से लेके जो सीनियर सिटीजन हैं उन सब के लिए। और ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा, world largest museum of illusions है और इंडिया में फर्स्ट टाइम है, फर्स्ट टाइम न्यू दिल्ली में लेके आए।
तरीके से एक नई चीज़ यहाँ पर देखने को मिलेगी यंग जनरेशन के लिए और बुज़ुर्ग लोगों के लिए। तो हमारे चैनल के माध्यम से भी एक संदेश है कि इस म्यूजियम में आएँ और देखिए, इंडिया में पहला ये म्यूजियम ऐसा है जो इन्होंने बताया है कि अभी आया है, हम लोगों ने यहाँ लॉन्च किया है और बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे अपडेट है। तो देखिएगा ज़रूर, आइएगा ज़रूर। सब लोगों से हमारे चैनल के माध्यम से भी अनुरोध है। BCN NEWS के लिए ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट। धन्यवाद।